कि येस स्टार्ट करते हैं कोई क्रिविजन पर्मुटेशन कॉंबिनेशन का विट प्रॉलम सॉल्विंग अप्रोच और इसमें मैं आपके साथ जो कोशन डिस्क्रस करूंगा क्योंकि कोशन लिखने में टाइम भी लगता है और दूसरा मैं से पहले चाहूंगा टेस्ट के फ आप्र है जिसमें सबसे जादा डाउट साते सबसे ब्रॉलम आती हो किसी भी कॉंटिट एक्जाम में चाहे फिर जाए जाइबर एक्जांक करा हो चाहे निमसेट का अगर सबसे इंपॉर्टन टोपिक कोई माना जाता है तो P and C and Probability विकॉज यह मैसा mathematical topic नहीं है यह logical topic है conceptual topic है जिस लग से मैंने आपको foundation पढ़ाया है आप देखोगे कि हम questions को कितने quickly solve कर सकते हैं और यह technique समझे क्योंकि जब आप final exam देने चाहें तो मैं चाहता हूं कि आपको ऐसा लगे कि आप जो paper दे रहे हैं वो पुराना paper है पुराना paper है मतलब इतनी practice हो जाना चाहिए कि जो आप final exam दे रहे हैं उसके questions आपको ऐसा लगे कि कभी न कभी solve कियें तो मैं आपके साथ question read करता चलूँगा, discuss करता चलूँगा paper का link आपको मिलेगा तो आप आराम से उस paper को study कर सकते हो आप देखिए question number one हम देखें तो क्या है question number one में बोला गया है आप fair coin is tossed rapidly the probability of getting a result in the fifth toss different from those obtained in the first four toss कितना अच्छा question है कि एक coin को आप five time throw कर रहा है fifth toss में जो result आए वो first four से different हो इसका मतलब अगर आप logically सोचे तो और याद रखिएगा मैंने आपको जो permutation, competition probability पढ़ाई है बिल्कुल mathematical तरीके से नहीं पढ़ाई है बिल्कुल logical तरीके से conceptual तरीके से पढ़ाई हो और आप उसके base पे चाहे फिर कोई भी exam दो XYZ कोई भी exam दो चाहे फिर वो JMAs हो, advance हो चाहे वो NIMSET हो, चाहे वो NDA हो चाहे BITSET हो या XYZ कोई भी exam हो आप conceptual तरीके से question को कर सकते हैं अब देखिए क्या probability of happening का एक simple सा logic याद रखिएगा favorable cases upon total cases अब अगर आप देखो तो इसमें बोला है कि getting a result in fifth toss difference from the those obtained in first four यानि first four में जो भी result आया उससे fifth में different हो तो एक case ये बनेगा कि अगर first four में मान लो head, head, head आया तो last में tail या फिर आप two time direct कर सकते हो कि बढ़ समझा रहा हो इसलिए कुछ step बढ़ती है अधर ये step नहीं बढ़ेगी या फिर हो सकता है कि first four toss में अगर tail होगा तो फिर head आएगा यानि आप directly two time लिख सकते है अब देखिए coin में चाहिए head की बात करें चाहिए tail की सभी की one by two होती है यानि one by two की power five और या one by thirty two तो cancel होके हो गया one by sixteen तो one by sixteen is the right answer next question देखते है देखिए क्या है question number two question number two है there is a point inside the circle what is the priority that the point is close to the circumference then to the center देखिए कितना अच्छा कोशन है फिर सुनिए there is a point there is a point inside the circle what is the priority that this point is close to the circumference then to the center यानि एक circle में एक circle में आपको एक ऐसे point की quality बतानी जिसका जो point circumference के पास हो इसमें two variety बनती है एक बार और मैंने बताया था एक कभी-कभी center के पास का point पूछ सकते है एक कभी-कभी center circumference के पास का पिर समझेए कि एक circle है अब आपको ऐसे point बताना है जो circumference के पास हो obviously यह नहीं होगा तो आप थोड़ा logical सुचे कि अगर एक circle हम r radius का ले ले और एक concentric circle r by 2 radius का ले ले तो इसके बार जो भी point होगा यहां पर वो सारे point circumference के पास होगे remember और जो point इसके अंदर होगा वो center के near होगा तो अब आप से जो पूछा है वो बता सकता अभी आप से पूछा है कि अभी आप से क्या पूछा है कि वो center के वो सर्गम फ्रेंज के near हो सबसे पहले तो total के समिशा social agency probability में तो वो होगा pi r square numerator मे आएगा pi अगर मैं देखूँ तो इस पूरे circle का area pi r square minus इस वाले area को minus कर दो यानि r by 2 का square बस simple तो क्या आगया pi से pi cancel 3 r square by 4 r square यानि 3 by 4 is a right answer कितना अच्छा question एक बाद फिर सुनिए there is a point inside the circle what is the priority that this point is close to the circumference to the center यानि एक ऐसा point बताना है जो circumference के पास हो तो circumference के बास यानि एक core centric circle concealer कि r by 2 radius का अब इसके बाहर जो point होंगे वो circumference के पास होंगे अंदर होता तो center के near होते right note down this question yes next question देखते हैं question number third क्या है समझते है question number third में बोला गया है और मैं आपको यहाँ पर concept बताता चलूँगा question के solution बताता चलूँगा और मैं बिलकुर sure हूँ कि जो मैं आपके साथ यह question discuss करूँगा उससे P and C and probability में आपका perfect command आजाएगा आप questions को बहुत इजली solve कर सकते हैं और इसमें जो questions है वो एक्जाम्स के ही question ने देखिए question number third क्या है a man a man has five coins a man has five coins two of which are double headed one is double tailed and two are normal वाल ही ठीक है pick up the coin at random and toss the priority that the lower face of a coin is head यानि आपने इन five coins में से coin को select किया right pick up किया और उसको throw किया आप से बहुचा है कि find the priority of getting head अब lower face पर head बोला है तो इसमें confused होने की जोत नहीं कि lower face पर head बोला है तो upper face पर क्या आएगा आप जो चीज़ lower के लिए apply होगी वही अपर के लिए ओगी ये केवल वर्ड जो है lower थोड़ा सा confuse करने के साब से आपको दिया गया अधर्वाइस कोई वैसे नहीं था आप सूचे कि lower face पर head निकालने probability या अपर face पर एक निकालने वो सेम होगी आप समझेगा कितना अच्छा question है five coin है इसमें two coin ऐसे हैं जिनके दोनों तरफ head है यह मैंने आपको foundation course में करवाए हो question है इनके दोनों तरफ head है two coins ऐसे हैं बहुत ही simple तरीके से हम पढ़ेंगे जिनका एक coin ऐसा जिसके दोनों तरफ tail है और two coin ऐसे हैं जो normal है normal है मतलब head tail यह समझाने के लिए ऐसा बनाया और head tail right अब आपको बिल्कु क्लियली बोला है कि उसने a coin is picked up a coin at random and toss it the probability that the lower face of a coin is head अब देखें सबसे पहले to हो सकता head की प्रविली एंगे हो सकता यह coin हो हो सकता ही कोई को सबसे पहले अगर यह coin होब तो इसकी probability होगी इस coin की आने की probability two by five । five मेंसे दो coin है से जिन पर दोनों head और है और इस पर head आने के जब 1 by 5 पर इससे टेल आने की प्लिटी जीरो एंड एक केसी होगा कि यह हो सकता है यह 2 कोई हो तो 2 by 5 और इससे हैड आने की प्लिटी 1 by 2 यानि फाइनली लॉजिकली देखें तो 2 by 5 प्लस 1 by 5 जिस इस 3 by 5 यानि 3 by 5 जा राइट आंसर एक बर कुश्चन फिर समझें कि 2 कोई है जिनके जिनमें 2 कोई ऐसे जिन पर दोनों फेसे पर हैड है वन कोई ऐसा जिसके दोनों फेसे पर टेल है और टू कोई आर नॉर्मल कोई यानि फेर कोई अब आपने एक कोई को पिक किया और टॉस किया फाइंड पूछा है तो यह हो गया कि मैंने बोला कि यह 2 कोई हुए तो 2 by 5 उससे हैड आने की स्वरटी 1 वह कोई हुआ तो 1 by 5 पर उससे हैड आनी पिए 0 ये कौई है तो 2 by 5 1 by 2 सोचो कि अगर इसमें यह head की बात कर रहे हैं अगर suppose मैं tell की बात करता तो यह बात तो आपको पता है कि head or tell का sum हमेशा one होगा तो आप directly concept के लिए बता रहा हूँ कि देखिए मुझे केवल आपको questions all नहीं करवाना PNC के concept भी बनवाना और इस धंग से तायर करना है कि जो आप exam काम दें उसमें आप full marks या full attempt करने की कोशिश कर पाएं अब देखिए यह अगर देखें तो पी टेल होगा 2 by 5 लॉजिक इससे देखें बाकि इससे देखते तो आप ऐसा बोलते माल लिजे यह 2 कोई आते तो 2 by 5 टेल आने की पुलिटी जीरो माल लो यह कोई आता तो 1 by 5 टेल आने की पुलिटी वन यह का कोई आते तो 2 by 5 टेल आने की पुलिटी 1 by 2 देखिए जीरो हो गया 1 by 5 प्लस 1 by 5 लॉजिकली भी समझे जब आप एक कोई को थरू करेंगे तो आधर हैट और तेल मिचली एक्स्विसी इवेंट के दोनों का समय मिशा वन होगा तो अगर आप कंसेप्ट बना के कभी भी पढ़ेंगे बहुत बेस स्ट्रॉंग करके कभी भी किसी टॉपिक को कवर करेंगे तो प्रॉब्लम नहीं आ सकती और मैं आपके साथ अभी वही टॉपिक शेयर कर रहा हूं या वही टॉपिक डिसक करते हैं नोट करिए कोश्ण को है अगा हा हाई है अगर कि अनन दी है से डिफ्टे थे कि बहुत अच्छा ने को शर्ने कोश्ण नंबर फोर्त देखिए और questions को समझेगा उसका कि base क्या है क्योंकि सारा concept इसी बात पर कि questions को किस दन से आप solve कर पा रहे हैं अब देखे question number fourth में बोला है यह question हमने class में alternate वाला directly करा है A and B throw a die is succession to bin await with A starting first whoever throw first one first bin to amount rupees 110 what are the respective expectation of A and B इस तरह कि कुछ option दिये समझेगा मैं question समझाता भी हो पेपर आप अपने साथ रखके ही इस session को देखिएगा rupees 60 and rupees 50 rupees 75 and rupees 35 and none of these अब देखिए क्या question है समझेगा A and B throw a dice A and B dice को throw कर रहे हैं जिसके पास भी one पहले आएगा वो win होगा और वो 110 रुपीज जीतेगा तो आपको probability expectation बताना है आप सोचिएगा यह question मैंने आपको खरवाया हुआ है A and B throw a coin alternatively A, B, C throw a coin alternatively A, B, C, D throw a coin alternatively A, B, C, D throw a coin alternatively A, B throw a dice alternatively A, B, C throw a dice alternatively आपको याद होगा A और B के dice का पहले मैं आपको direct concept बता है वो बताता हूँ A की winning probability थी dice में 6 by 5, B की winning probability थी 5 by, sorry 6 by 11 और B की थी 5 by 11 अब simple question है A कितने रुपे win करेगा तो A होगा 6 by 11 into 110 यानि 60 तो B obviously कितना होगा 5 by 11 जवत नहीं है वैसे ही बता सकता है 110 यानि 50 रुपीज तो answer तो होगा 60 और 50 पर कैसे वो बता रहता हूँ आपको याद होगा question फिर समझ लिजी A and B throw a dice alternatively till one of the gate one and win the game and gain 110 रुपीज यानि जिसके पास B one आ जाएगा dice पर पहले वो game में win होगा और उसको 110 रुपीज मिलेंगे तो आपको expectation बता रहा था अब आपको याद होगा कि जब मैंने आपको बताया दर का concept कि A और B को A और B में अगर winning chance है यह समझाने के लिए बता रहा हूँ इसके answers वैसे इन questions के याद रहें तो अच्छा रहता है अब जैसे A कपकप विन होगा या या फिस्ट में होगा यानि थ्रोग किया विन हो गया या फिर B के पास गया बी नहीं विन होगा तो फिर A के पास आया ऐसा चलता रहेगा राइगा अब बिनिंग साहँ सब जब एक इंफाइनेट तक चलेगा अब डाइस पर पर प्रविलिटी अफ वन आने की वन बाइ सिक्स ना आने की फाइब बाइ सिक्स इंफाइनेट वाले केस होता तो देखे क्या होगा वन बाइ सिक्स नहीं आया फाइब बाइ सिक्स फाइब बाइ सिक्स एंड वन बाइ सिक्स दि कि यह आ गया जो मैंने आपको बताया था अच्छा ए और बी में कोई एक विन हो गई क्योंकि मिचले एक्ष्विसी इवेंट है तो पी ए प्लस पीवी इक्वल टू वन इसलिए पीवी इक्वल टू हम ऐसा भी बोल सकते थे फाइब बाय सिक्स अब जितने रुपे की बात कर तो इसके 110 का मल्टिप्लाय कर दीजिए और कुछ भी नहीं करना है बहुत ही अच्छा लॉजिकल सिंपल सा कोशन था राइट नेक्स कोशन देखते हैं देखिए कोशन नंबर फिप यह कोशन हमने पहले भी किया हुआ है दुबारा कर बार हो और अच्छा कोशन है इंपॉ प्रोबिटी पी आफ सोइंग अप हैड और टॉस पी की वैलू दिए जीरो से बन हंडेड आजेंटिटिकल कोई दिये हुए बोला क्या है एंड प्रोलिटी आफ हैड ओन एक्जेक्ली 50 कोईं 50 कोईं पर हैड आने की प्रोलिटी 51 कोईं के हैड के एक्वल दी हुई है कैसे होता बताता हूं सबसे पहले तों बाइन में डिस्टिबूशन का फर्मला लगेगा एंसी आरफ पी पावर आपक्यू पावर एंड माइनस आर इंडिपैंडट एवेंट है क्योंकि तो हंडरेट सी 50 P power 50 Q power 50 100 C 51 P power 51 Q power 49 अब एक बात ध्यान रखेगा कि NCR ये छोटे छोटे concept हैं जितने ज़्यादा याद होंगे उतना अच्छा उतना time save होगा यानि ये ही चीज़े हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कई बर हम इन छोटी छोटी चीज़ों में भी time अपना खराब कर देते हैं अब आपको बता रहा हूँ इसलिए लिख रहा हूँ अदरवाई इनकी जगोत नहीं है NCR upon NCR minus 1 होता N minus R plus 1 upon R इसका मतलब इसको मैं वहाँ ले जाता हूँ यहाँ पर P और Q का divide किया तो देखे Q upon P क्योंकि Q बड़ा है यहाँ पर P P नीचा जाएगा 100 C 51 upon 100 C 50 यानि 100 minus 51 plus 1 upon 51 यानि Q by P equal to 50 upon 51 ऐसा भी बोल सकते हैं 51 Q equal to 50 P पूछा क्या है P यह Steps केवल समझाने के लिए लिख रहा हूँ आप लोग जो जो Steps की जववत ना हो वो ना लिखें अब देखें 51 minus 51 P 1 minus P लिख दिया equal to 50 P then P equal to 51 upon 101 यह याद रख लेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा अच्छा और important question है ध्यान रखेगा नोट करिए question को फिर next question पर आते हैं देखिए next question क्या है next question बाजन distribution पर based है question number 6 की बात कर रहा हूं है तो 6 question में देखिए क्या बोलागा है इसमें directly आप formula यूज कर सकते थे और वही करना चाहिए question number 6 में बोला है कि in a person distribution px equal to 3 equal to 1 by 4 px equal to 4 then then पूछा है px equal to 5 कभी-कभी यह formula काम आ सकता है इसलिए मैंने questions को collections देए हुए कि ऐसा नहीं कि सलेब इसका पाटने तो आप करें ना then the value of k सबसे पहले याद रखेंगा कि इसका जैसे बाइन बेडिस्टिपूशन का formula यह पीडिका भी formula है e power minus m m power r upon fractal r where m is mean of positive distribution this is np अच्छा यहां पर देखे e power जैसे यह हो जाएगा e power minus 3 right sorry e power minus m m की power minus m की power कितना हो जाएगा m की power 3 क्योंकि r की value 3 upon factor 3 equal to 1 by 4 e power minus m m power 4 upon factor 4 अब समझे यह हमेशा cancel होगा 4 से 4 भी cancel factor 3 भी cancel तो m का value आगया 1 m का value 1 आगया अब आपको इसको solve करना है right अब देखें क्या क्या किया step थोड़ी सी बचाने की कोशिश करा करिए equal to 1 by 4 equal to 1 by 4 m power 4 upon sorry sorry factor 4 1 नहीं आएगा upon factor 4 अब देखें क्या हुआ होगा यहाँ पर 1 m यह cancel m cube 1 m बच गया आपको मिलेगा 4 into 4 into factor 3 upon factor 3 equal to m तो यह देखें factor 3 से 3 cancel तो m का value आगया 16 right m का value आगया 16 sorry वहाँ पर मैंने वो y chance गलाग लिए तो आप देखें यहाँ पर क्या होगा x 5 बोला है e power minus m m power 5 upon factor 5 equal to k times of e power minus m m power 7 upon factor 7 अब m क्योंकि आपके पास है अभी पर करते हैं यह आपस में cancel होगया अब 1 m square यहाँ बचेगा तो m square into k equal to logically देखें तो 7 factor उपर आएगा है तो 7 into 6 7 into 6 तो देखें आंसर भी कुछ इसी दंग से दिया हुआ है 7 into 6 अब यहाँ पर देखें k equal to क्या जाएगा 7 into 6 upon m का square 16 into 16 2 से cancel कर दीजिए तो 7 3 जा 21 और यहां मिलेगा 8 तो 16 8 जा 128 तो correct answer हुआ के का 21 upon 128 के वल यह formula अगर आपको पता है तो आप question को easily कर सकते हैं otherwise आपको यहां पर problem आज सकती तो ध्यान रखो छोटी-छोटी चीज़ें अगर आपने इन पर एक अच्छे से concept बना लिया आप बहुत इजीली इस topic के question कर सकते हैं जो तब सबसे इजिएस हो सकता है और जिन नॉर्मल ही सभी को डर लगता कर आपने उसको strong कर लिया तो आप कहीं ना कहीं आगे निकल जाएंगे क्योंकि इन टॉपिक में कमांड आने से एक अलग ही confidence आपको बिल्ड होगा note करो question को इस नेक्स कोश्चन देखते हैं देखे question number seven क्या है PNC and probability के mix questions है important questions है यह questions आ जाएंगे आपको तो आपको कहीं ना कहीं P and C के questions में problem नहीं जाएगी आप जो एक्जाम देने वाले उस पर बहुत अच्छा score करेंगे देखे क्या है the number of words that can be formed by using the letter of the word mathematics अब यह बहुत ही simple question है P and C का आप easily कर सकते है right that start and end with T देखे start भी T से करना है और end भी T से करना है यानि यह दो letter को cut कर दीजे right आप कितने बचे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 letter को arrange करना है यानि factor 9 A two time आ रहा है divided by 2 तेकि A के इलावा आप अगर ध्यान दें तो और कोई भी letter यहाँ पर ऐसा नहीं है जो M two time है तो M को भी two से divide कर देजिए right आप note कर लेजे अब इसको solve कर लेजे question को तो आपका answer आ जाएगा T और T को आपने fix कर दिया इसलिए इनकी rotation नहीं होगी बस यहाँ पर आपके पास बचे 9 letter तो 9 letter को arrange करने के बचे बचे नाइन और जो जो repeat हो रहा है उनके factor का cable divide ही करना है right note करिए yes next question देखते देखिए क्या question है और important question है याद रखेगा यह determinant वाला question अक्षर exam में आता है और इसका मैंने बार concept बता है और फिर बताता हूँ our determinant is chosen random from the set of all of all determinant of matrices of order 2 with element 0,1 only the probability that the determinant chosen is non-zero मतलब अब इसमें तीन तरह की case बनते हैं एक non-zero एक positive एक negative और एक zero आपको एक question क्या है समझ लेजेगा और इसका पूरा concept भी है यह 6 by 16 यह 3 by 16 यह 3 by 16 यह 10 by 16 question समझ लिए एक बार question यह बोला है मैंने आपको सब चीजे fundamental foundation में करवाई हुए है our determinant is chosen at random from the set of all determinant of matrices of order 2 with element 0 and 1 only the priority that the determinant chosen is non-zero आप देखें 2 into 2 का determinant लेना है और जिसमें element 0 और 1 only हो तो याद रखेगा 0 और 1 और order क्या है 2 into 2 यानि 2 की power 4 यानि 16 determinant बनेंगे right 16 determinant बनेंगे element 2 है और order 4 2 into 2 4 अब वो 16 कौन कौन से होंगे तो like this 0 0 0 0 0 right फिर एक बार 1 आ जाएगा तो यह 1 यह 1 जो है वो rotate होगा देखे 1 0 0 0 कितने बार rotate होगा तो obviously आपको भी समझ में आता है 4 times यह हो गया similarly अब 2 time 1 ले लिजे इसके 4 कैसे ऐसे बनाईएगा तो कभी भी mistake नहीं होगी 1 1 0 0 और यह केवाद समझाने के लिए बता रहा हूं क्योंकि यह बहुत ही important question है यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है 1 0 0 1 और एक यह भी हो सकता है 1 1 0 0 right इसी तरह से एक केस ऐसा भी होगा जिसमें तीन बार 1 आएगा और एक 0 तो obviously जैसे यह एक 1 पर रोटेट हुआ four time obviously यह भी अब आप 0 को रोटेट करेंगे तरह सा सोच लेजेगा 0 1 1 1 0 1 1 1 1 1 0 1 1 0 1 like this यह देखिए four time होगा और एक केस ऐसा भी होगा जिसके सभी one one मिलेंगे अब देखिए इसका determinant इन सब के 0 है यह सब 0 वाले यह भी 0 वाले है यह सब यह प्लस one यह माइनस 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 one यह प्लस one यह जीरो अब आप देखिए ज़रा count करिए तो जीरो वाले आप गिनेंगे तो one two three four five six seven eight nine और एक यह हो गया 10 पॉजिटिव वाले गिनेंगे तो देखिए पॉजिटिव वाला one one फिर यह हो गया two और यह हो गया एक और होगा कहीं पर मैंने केस नहीं लिया होगा देख लेते हैं पहले टोटल गिन लेते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen इसका one आएगा स्वरी प्लस वन आएगा तो देखिए पॉजिटिव वाले देखिए तो यह देखिए one one and one three निगेटिव वाले देखिए तो वन one and one three तो यह four possible question होते है नॉन जीरो थी पॉजिटिव थी निगेटिव तो six by sixteen positive only three by sixteen negative only three by sixteen and zero की बात करें तो simply ten by sixteen यानि ten ऐसे हैं जो zero है तो इस तरह से अगर आप questions को याद रखेंगे तो अच्छा रहेगा याद रखना मतला यह standard questions है important questions है इनके concept अगर एक बार build हो गए तो नए questions भी easily बनते हैं यही फायदा होता है next question देखते हैं देखिए question number nine क्या question है जराद समझेगा क्या क्या बोला है 9th question में देखिए 9th question में बोला है pb equal to if pb equal to 3 by 4 p a intersection b intersection c bar equal to 1 by 3 and and p a bar intersection b intersection c bar equal to 1 by 3 then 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 pb intersection c is यह आप से पूछा गया है right अब इसमें क्या क्या option दिए देखिए इस तरह क्या options हैं कैसे करेंगे अब सबसे पहले एक बात समझें कि यह question को आप दो दरीके से या तो फार्मरे से करें या वेंडाइग्राम से करें हम वेंडाइग्राम से करके देखते हैं जली हो जाएगा यह माल लीजिए A है यह section B है यह section C है आप सबसे पहले आप बात करें PB की तो PB का मतलब होता है यह पूरा section यह पूरा जो है this is called PB जो 3 by 4 दिया है A intersection B excluding C bar तो A intersection B यह वाला section होगा only क्योंकि इसमें C bar नहीं लेना this is 1 by 3 ऐसा सुचिए पिर दिया A bar intersection B है और A का compliment intersection B और C का compliment इसका मतलब कि आपको आप समझेगा कितना अच्छा है यह question कि इसका मतलब आपको यह दिया है यह देखिए यह पूरा जो है यह पूरा section यह पूरा है यह पूरा है B intersection C जो आप से पूछा गया है और A bar intersection B यानि यह वाले portion को भी आपको दिया हुआ है कितना दिया है 1 by 3 तो अगर इस पूरे में से यह दो माइनस कर दें तो यह बचेगा यह वाला पूरा section बच जाएगा अपने आप ही जो आप से पूछा गया है B intersection C तो देखे क्या जाएगा यह वाला portion जो है यह वाला A bar यह जो section है समझना A bar intersection B intersection C bar ना तो A हो ना C हो केवल B हो तो यह वाले section को एक चुन में बोला गया है 1 by 3 यह section find करना है अब समझेगा यह पूरा section आपको दिया है 1 2 by 3 sorry 3 by 4 इसमें से एक यह section minus किया 1 by 3 इसमें से एक section यह भी minus किया 1 by 3 तो बच्चा section यह हो गया यानि 3 by 4 minus 2 by 3 एलसम कितना आगया 12 9 minus 8 यानि 1 by 12 यह जादा अच्छा तरीका है question को समझ लेजिए PV मतलब यह पूरा section हो गया A intersection B A intersection B excluding C तो यह वाला exclude हो गया फिर A bar और C पे bar यानि केवल isolated B only की बात करें तो B only यह section है आपसे पूछा है B intersection C यानि यह section आपसे पूछा गया है तो आपने दोनों को add मतलब इसको total में से इन दोनों को जो आपने यह चीजे हैं इन दोनों को add करके minus करती राइट no doubt this question yes next question नेक्स कुछइन देखे कि कुशन नंबर टेंथ क्या है और question number 10 में देखिए क्या बोला आप fair coin is tossed n times आप fair coin is tossed n times आप fair coin is tossed n times then the priority is that the head comes odd number of times fair coin को n times throw कर रहे हैं आप से बोला head comes odd number of times वैसे इसमें head और tell दोनों के लिए odd बोले तो भी 1 by 2, even बोले तो भी 1 by 2 head और tell कुछ भी बोले n times का तो इसका answer हमेशा 1 by 2 होता है पर आप इसे concept समझना चाहते हैं तो पहले समझ लीजिए ये 1 by 2 ऐसे answer दिये है अब आप एक बात बताई है अगर n की value में 2 लूँगा तो ये दो options सेम होंगे इसलिए n की value 2 की जगे 3 ले लीजिए समझना आसान होगा 3 लेया तो देखे क्या क्या cases होंगे head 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 tell head tell head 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 tell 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 head and all tell odd number of time head position की बात नहीं का रहा है ये 3 time आया odd हो गए ये 2 times ये नहीं होंगे ये भी नहीं होगा ये और टाइम से 1,2,3,4 4 by 8 this is 1 by 2 अब n के place पर आप किसी में भी 3 रख लीजिए 1 by 8 नहीं 1 by 2 के बल directly 1 by 2 ही होता इसका answer आप 4 कोई ले ले लिजिए 5 ले लिजिए 6 ले लिजिए तो इसमें आंसर में कोई चेंज नहीं होता है ध्यान रखिएगा चलिए next question number आते हैं 11th पे question number 11th देखिये क्या है question number 11th में बोला है question number 11th में बोला है question number 11th में बोला है the number of different license plate that can be formed from 3 English letters A to Z okay followed by 4 digit 0 to 9 with repetition allowed in letter and digit is equal तो ठीक है 3 place पे alphabet लेना है 4 place पे digit लेना है simple है इसके लिए 26 26 26 26 इसके लिए 10 10 10 10 यानि 26 का Q into 10 की पावर 4 is a right answer right next question देखिये question number 12th क्या है question number 12 देखिये question number 12 में बोला how many in how many different ways can the letter of the word corporation be arranged so that the bob will always come together तो एक simple सा logic है जब भी कभी आपसे bob will always come together तो आप अलग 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 लेजिए से इसमें पहले bob will अलग कर लेजिए तो ओ ओ ओ ओ ये 1 2 3 और ये और हो गए ये और आई ये बॉब इस हो गए अब बचें क्या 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 होगाँ सीlar पी आर और एक बात याद रखीं जो रिपीट हो रहा है is«ो अनको एक साथ लेजिएी.. फिर क्या क्या बचआए सी पी है आपने अरर आर अले लिए थे पिर दिय और फिर आर अम करने के विए आपको concept बताया fundamental counting में इस पर factor 7 जो repeat हो रहा है उनका divide कर दिया factor 2 बट जो एक साथ है वो अपनी position change करेंगे factor 5 पर इसमें भी repeat हो रहा है divided by divided by factor 3 यस तो इसको solve करना चाहें तो कर लिजे आप खुद भी कर लेंगे 7 6 5 4 factor 3 से factor 3 cancel 5 4 3 2 से 2 cancel देखिए 7 6 जा 42 42 इंटू 3 एक साथ कर लिजे 42 इंटू 3 126 इंटू 20 इंटू 20 यानि 400 तो एक तरह से आपको केवल इसका ही multiply करना होगा अब देखिए अगर इसके options पर ध्यान दे तो option यह है 810 1440 2880 and 5400 अब मैं वैसे आप से बोलूंगा 640 24 तो यह अंसर तो होई गया पर यह तो इतने छोटे अंसर है कि आप पूरे multiply करें बिना भी पता सकते हैं इसी को बोलते हम concept कि अगर हम मालेजे पूरे multiply करके जो time निकल ला उसकी जगे हम आगे पढ़ जाए तो सबसे अच्छी टेक्निक्स होती है चलिए नेक्स कोशन नंबर 13 13 कोशन क्या देखिए जरा 13 में बोला number of way in which five days five days can be chosen from each of the 12th month of a non-leap year कितना अच्छा कोशन है the number of ways in which five days five days can be chosen from each of the 12th month तो 12th month के अगर हम देखे हैं तो 12th month में 31 वाले होते हैं 7 month 30 वाले होते हैं 5 और एक होता है 28 वाला आपको पता है two conjugative 31 आते हैं तो 7 हो गए 31 वाले फरवरी 28 का होता तो obviously 5 वाला है अब इसमें से 31 C 5 और ऐसा कितने बार 7 time 30 C 5 ऐसा 5 time 28 C 1 ऐसा कितने बार 1 time तो यह इसका 5 भी लिखना थे हैं कहें इस लिखने में उस्टे को जाए तो आप ध्यान रखना कंसेप्ट में आपको बताता हो चली रहूं चलिए next question देखते हैं देखे क्या है next question में बोला है A is targeting B ऐसा बोला है A is targeting B A जो है वो A is targeting B A B को target कर रहा है A is targeting B B and C are targeting A B and C मिलके A को target कर रहे हैं A is targeting B B and C are targeting A probability of hitting the target by A B C target hitting A की दी है 1 by 3 sorry 2 by 3 hitting B दी है 1 by 2 and hitting C दी है 1 by 3 respectively if A is hit then the probability if A is hit then the probability that B hit the target and C does not अगर A hit होता है तो आपको उस case में conditional probability का question है यह बताना है if A is hit then the probability that B hit the target and C does not अब देखे एक इसको target कर रहा है B को पर B और C मिलके A को कर रहा है अब A hit हो गया यानि B और C मेंसे किसी ने किया होगा या तो B ने किया होगा या तो B ने किया होगा तो समय C ने ने किया होगा या B ने नहीं किया अब B के hit करने की probability 1 by 2 C के ना करने की हेंके लिखे 2 by 3 upon PB 1 by 2 2 by 3 plus PB bar 1 by 2 1 by 3 plus 1 by 2 into 1 by 3 अब 6 celsius रहने तो तो cancel हो जाएगा तूपर मिलेगा 2 नीचे मिलेगा 2 plus 3 plus 1 4 यानी 1 by 2 एजा एक मेड़ा यह हो गया 2 by 3 2 मिला उपर ठीक है नीचे हो गया 2 plus 1 3 plus 1 4 तो 2 by 4 यानी 1 by 2 एजा राइट आंसर राइट नोट दाउन दिस कुशियन जाएट नेच्स कोशन की बात करें हम तो नेक्स कोशन देखें क्या है नेक्स कोशन है 15 आउट आफ यह मैंने आपको बताया हुआ है और इसका अंसर भी याद रखेगा और इसका मैं आपको लॉजिक भी बता देता हूं और वैलू लेके भी कर सकते हैं आप आउट आफ टू एन प्लस 1 टिकेट्स जैसे यह कुछ चीजे स्टैंडर्ड जो आप which are conjugatively numbers 3 are drawn at random the probability that number on AP अब इसमें आप जैसे मान लो N की वैलू सपोस्पोस अब अगर इसको option से करते तो कितनी ऐसी कौन सी वैलू सबसे अची होती जिससे दो option match नहीं करते यह एक question आता है n upon 4n square minus 1 3n cube upon 4n square minus 1 and 3n upon 4n square minus 1 अगर मैं n की value 1 तो लोंगा नहीं 1 पर छोटा हो जाएगा अगर मैं n क्यूंकि 1 पर दोन option सेम हो जाएगा अगर मैं 2 ले लूँ तो देखिए n की value 2 ली तो 2 का square हो गया 4 15 यहां 2 रखो तो 2 by 2 by 15 यहां 2 रखो 2 का cube 8 8 3 जा 24 by 15 यह तो हो ही नहीं सकता चोटा हो जाएगा right 2 का cube 8 और यहां रखा 2 4 16 अब यहां पर आए 2 रखा तो 6 upon 15 यानि 3 by 5 अब देखिए अब इसको अगर मैं n की value 2 लेता हो तो मेरे पास ticket कितने हो जाते है 5 5 ticket में common difference 1 हो सकता है 1 वाले कितने होंगे 1 2 3 2 3 4 and 3 4 5 यह पूरा concept बताया हो था d2 हो n जितना हो था उतनी common difference होते है d2 हो तो यह होगा 1 3 5 यानि ऐसे 3 और यह 1 ऐसे 4 favorable cases बने out of 5 C 3 क्योंकि total 5 ticket है 3 निकालना है तो 4 5 C 3 होता है 10 यह हो गाए 4 cases ना 1 2 3 2 3 4 3 4 5 और d जब 2 लिया तो आपको मिल गया 1 3 5 तो ऐसे 4 फेवरियल cases हो गाए out of 5 C 3 तो 5 C 3 कितना 5 C 2 के equal हुआ तो 5 into 4 upon 2 यानि 10 तो 2 by 5 तो यह 2 by 5 ही लिखना था मुझे से 2 by 5 राइट कहीं पे भी देखो छोटी मोटी कहीं पे भी आपने लिखने वे इससे कर दी तो कई बार हम ही conclude जाते हैं उलग सकते हैं तो यह चीज या रखना दो तो इस question को method से भी कर सकते थे लॉजिक से भी पर वैसे आप याद रखे 2 in plus 1 तर्म में 3 conjugative तर्म एपी बोलें तो answer is 3 in upon 4 in square minus 1 वाकि आप जो n की value लेंगे उतने highest common difference मिलेंगे कई बार इसमें बोलते हैं 7 tickets हैं कई बार 9 ticket बोल सकते हैं कई बार 11 3 ticket drawn at random find the probability they are in ap तो 7 बोला है तो 2 into 3 plus 1 कर लेंगे 9 बोला तो 2 into 4 plus 1 कर लेंगे 11 बोला तो 2 into 5 plus 1 कर लेंगे और n के place पर यह value रखके आप easily इसको solve कर सकते हैं right next question देखते हैं 16 question क्या है 16 question समझेगा 16 question में बोला गया है a box content 2 blue caps 2 blue caps है कुछ question काफी है 4 red caps है and 5 green and 1 yellow if 4 caps are picked up randomly the priority that none of the green 4 caps कोई भी green ना हो इसका मतलब हो गया कि 4 plus 1 5 plus 2 7 7 C 4 upon अब देखिए 2 6 plus 5 11 13 C 4 total add कर लीजे 9 11 12 12 12 C 4 right फिर आईए next question पर क्या बोला देखिए question number 17 question number 17 में बोला थ्री डिक्स्टेंट नंबर राचुज़न रेंडम लीप फॉस्ट हंडेड नेश्रल लंबर फॉस्ट हंडेड नेश्रल नंबर में से 3 number निकाले they are probability that all three of them divided by 2 and 3 2 and 3 2 and 3 मतलब LCM ले लो तो 6 6 वाले तो 100 divided by 6 किया तो कितना 16 point something तो 16 number में से कोई भी 3 out of 100 C 3 out of 100 C 3 right next question देखिए 18 number का question है क्या question है समझते है 18 question में बोला गया है 9 ball are place into 9 boxes 9 balls है और 9 ही boxes है आपके पास इन में place कर रख दिये बट बोला है and five of the ball cannot into three small box five ball ऐसी है जो इन three small box में नहीं आ सकती right इन three small box में five ball नहीं आ सकती तो obviously उन five को यहीं रखना होगा तो उन five को यहां रखना है तो पहले six में से किसी पर five में से फिर four फिर three फिर two खतम अब एक box empty और यह three box four box है four three two one question एक बार फिर समझे नाइन बॉल है और उनको nine boxes में put करना है बट यह given है कि कोई five particular ball ऐसी थी जो इन three small box में नहीं आएंगी तो हमारे पास three small box है ऐसा सोच लीजे three small और six big है तो six big में यह five तो आ सकती है तो पहले big में रख दीजिए five तो six five four three two अब एक big box big box बचा और three small है तो four box है तो अगली क्या होगी four three two one right नोट करें कोईशन यस next question देखने देखी क्या है question number 19 अच्छा question है समझेगा question में बूला गया है there are four books there are four books fairy tale okay five novels and three plays है in how many ways can they be arranged in order books on arranged in order मतलब सबसे पहले fairy tale then fairy tales novels and then plays so that the books of same category put together मतलब fairy tale एक साथ रहे तो fairy tale कितनी है four तो factor four novels कितनी five तो factor five plays है three तो factor three और इनको सीधा सीधा multiply कर दीजिए अगर इसके order नहीं होते तो three two one और होता right next question देखते देखे question number twenty क्या question है सुनिये a and b are independent witnesses in a cases the chance that a speak truth a truth बोलने की probability x है and b speak truth why if a and b agree on certain statement the probability that the statement is true अब देखिए a के बोलने की probability x है b के इस true बोलने की probability y है a and b मिलके agree हुए कि हम कोई एक statement बोलेंगे अब agree का मतलब होता either both are true और either both are false अगर contract एक बोला होता तो एक true दूसरा false बोला होता यह question हमेशा आता है तो आपको बताना है कि statement true हो तो पहले इसका हमेशा conditional probability का denominator सोचा करो हो सकता दोनों नहीं true बोला और सुकता है दोनों नहीं false बोला हो पर true बोला है तो ऊपर xy आएगा false बोला होता अगर false बोला होता तो 1-x 1-y आता right next question देखते हैं देखिए क्या question है next समझेगा जिस दन से मैंने आपको पढ़ाया अगर उसके बाद कैसा भी paper आजा बीजी लिए handle कर सकते हैं in an internet test there are multiple questions multiple choice question with four possible answer to each question of which one is correct ठीक है four multiple choice question है the priority that the student known the answer to question is 90% यानि student को answer पता इसकी priority 90% यानि answer right होने की priority 9 by 10 है wrong होने की 1 by 10 all right the priority that student known the answer to a question is 90% if the student get the correct answer to a question then the priority that is was guessing यानि अब इसमें सोची नीचे क्या होगा हो सकता है उसको पता हो यानि 9 by 10 हो जब उसको पता होगा तो sure है one priority हो सकता है उसको answer नहीं पता हो तो 1 by 10 हो समें guessing किया यानि 1 by 4 पर actual मैं पूछा क्या है he was guessing जो भी बोला जाए उसको उपा ले लो सबसे इजी तरीका होता है कम करने का तो देखिए इसमें यह 4 इस दार जाएगा 36 तो 37 1 upon 37 is a right answer right next question पर आते हैं देखिए 22 22 question क्या है समझेगा 4 person independently solve a certain problem correctly with probability 4 person की problem solving probability दिये यह आपको मैंने कई बार concept बताया है problem will be solve मतलब at least one of them 1 by 4 और D का दिया है 1 by 8 the probability that the problem solve correctly by at least one of them at least one of them मतलब 1 minus none of them means 1 minus ना A ने की ना B ने की ना C ने की ना D ने की बस खतब right calculation आप करते हूँ जलेगा जिससे हम अपना time भी save करते हूँ जलेंगे next question देखते हैं देखिए 23rd क्या question है 23rd समझेगा if A and B are events of random experiments such dot P A union B इतना पढ़ाया है कि अब आपके लिए hint काफी होंगी A bar union B bar 7 by 10 P B दिया है 2 by 5 then P A पूछाए बिल्कुल simple सा question हो गया P A bar union B bar equal to 1 minus P A intersection B means 1 minus P A plus P B minus P A union B देखिए ये given है P A B given है A union B B given है अपने आपी P B calculate हो जाएगा right next question देखते हैं देखिए 24th क्या question है 24th समझते हैं 24th question में बोला गया है 24th question में बोला गया if X is a binomial variate with the range with the range 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and P X equal to 2 equal to 4 times of P X equal to 4 then the parameter P of X P पूछा है Bilemma distribution का question है simple 6C2 P square Q power 4 equal to 6C4 4 time के साथ P power 4 Q power 2 देखिए 62, 64 के equal होता है right P square एक cancel हो जाएगा यहाँ पर P square बचेगा यहाँ पर 4P square equal to Q square यानि आप ऐसा भी बोल सकते हैं 2P equal to plus minus Q Q means Q means 1 minus P plus minus plus sign ले लेजे 2P equal to 1 minus P then P equal to 1 by 3 minus लेंगे तो negative होता नहीं है probability इसलिए आंसर हुआ 1 by 3 right next 25th question by chance repeat हो गया mathematics वाला ही जो हम already कर चुके हैं तो उसको आप पर उसमें बस start with the number of word that can be formed using the letter of the word mathematics start as well as end with T तो सीधा सीधा आपको इसमें starting or ending place पर starting or ending place पर T रखके जो हमने भी कर रहा था factor 9 by factor 2 factor 2 कर दिया था same question हो गया 26 को देखते हैं देखी क्या है 26 question में बोला है how many word can be made with the letter of the word intermediate intermediate if the position of the bovil and consonant are preserved बतलब जिस पोजिशन पे बोल है बोल उसी पोजिशन पे रहे 1 2 3 4 5 and 6 right बोल इसी पोजिशन पे रहे अब देखिए इसमें factor 6 upon T क्योंकि 2 time आ रहा तो divided by factor 2 solve करेंगे तो answer आ जाएगा next question देखी क्या है a hundred apples a hundred apples have to be divided between 25 pupils so that nobody get an even number of apples in how many ways this can be done अब hundred apples हैं ऐसे questions पे कई बार time लग जाता है 25 pupils को आपको distribute करना है और बोला गया है nobody get अब देखिए क्या बोला nobody get the even number of apples अब ये possible नहीं हो सकता है मैंने आपको बहुत detail में समझाया था तो ये simple सी बात है कि zero case क्यों क्यों क्योंकि आप कुछ भी कर लें अगर अभी हम देखें तो सभी के पास पहले four four apple है अब सभी के पास से अगर आप एक एक apple ले भी लेंगे right तो three three हो जाएंगे और किसी एक को दे देंगे तो twenty four apple गए फिर वो again क्या हो जाएगा आप सोचेगा कि सभी से एक लिए तो twenty four लोगों ने apple दे दिये तो सब क्या three three हो गए पर जो twenty four apple और जो twenty five बाला था उसके पार already four थे देन अगे निवन हो गया आपके से भी कर लें ये ऐसा ही होगा इसमें किसी ना एक के पास कम से कम एक के पास even तो हो गई तो इस question का answer होगा zero next question देखिए क्या है the total number of four digit odd number that can be using zero one two three four the total number of four digit number that can be using zero one two three five and seven repetition allowed the total number of four digit odd numbers बोला है that can be form using the digit zero one two three five seven odd digit बोला है repetition allowed है तो भी odd place के लिए one three five seven यानि four possibility पहले place पे zero नहीं आएगा तो one two three four five यानि five and next place पर all one two three four five six six into six right six into six the total number of four digit odd number that can be formed using zero one two three five and seven repetition allowed तो आपने सबसे पहले इस place के लिए रखा one three five seven यानि four possibility हो राइग इस place पर repetition allowed है तो इसको छोड़ दें तो one two three four five यानि five possibility हो अब बचे वो प्लेस पर आप six into six ले सकते थे कोई प्रॉब्लम नहीं है राइट नेक्स कोशन पर आते हैं देखे क्या है कोशन नमबर 29 समझेगा 29 तो बोला है five digit number divided by three is formed five digit number divided by three are formed using zero one two zero one two three four five without repetition the total number of such अब डिविज़ लो है three बोला है five digit number बोला है बिल्कूल सिंपल सा logic हुआ इसका सम करिए यह हमेशा ऐसे यह आता nine twelve यह करा हूँ हमने 15 यानि आप एक नमबर छोड़ सकते एक बार जीरो तो five four three two one यानि one twenty और एक बार आप किसी एक कोट आएंगे तो three तो पहले प्लेस पे जीरो नहीं आएगा तो four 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 three two one यानि twenty four four ninety six इनको आट कर दीजिए then final answer right next question देखिए क्या है next question है 30 इस question में क्या बोला है समझेगा 30 number के question में बोला गया है if the letter of the word Sachin are arranged in all possible way of this word are written out as dictionary then the word Sachin appear at the serial Sachin कि serial में आएगा देखिए इस तरह के questions में एक सीधा लॉजिक होता है सबसे पहले बनेगा ए फिर सी फिर एच फिर आई फिर एज यानि इस order में वर्ड बनेंगे अब बहुत ही सिंपल सा लॉजिक से भी आंसर देना सिखाता हूं option is six hundred one six hundred हो सकता है बहुत ही नियर option है अगर निया नहीं होते तो आप option से भी बता सकते हैं सबसे पहले समझ येगा कि पहले आप ये देखिएगा a c h i n यानि और सबसे आखरी सबसे पहले बताएए पहले प्लेस पर a से बनेंगे जब आप बनाओगे बहुत ही simple question a से c से s से i से n से इन 5 से बनने वाले काम के नहीं है पर इस 5 से कितने बनेंगे 5 इंटु 5 4 3 2 1 यानि 600 120 इंटु 5 इसके बाद अगला लेटर बनेगा s और s के बाद अल्रेडी ये इसी ओर्डर में दिये हैं तो a c h i n यानि 600 and 1 is the right answer dictionary problem जो समझाई थी उससे ही करना है ये question right next question देखते हैं the total number of number greater than 1000 but less than 4000 form using the digit greater than or equal to 1000 and but less than 4000 form using the digit 0 1 2 3 and 4 repetition allowed simple सा logic हुआ कि 1000 से बड़े और 4000 से कम होना चाहिए तो starting place पे 1 2 3 4 4 possibility repetition allowed है तो यह obviously इससे बड़े होंगे 1 2 3 4 5 5 5 5 5 यानि सीधा सा ये logic हुआ 125 अच्छा यहाँ पर 4 नहीं आएगा sorry 3 वे होंगे तो 125 x 3 this is 375 right next question देखते हैं देखे 32 क्या question है 32 समझेगा अच्छा question है समझे वाला total number of books in 2N plus 1 total number of books is 2N plus 1 1 is allotted to select a minimum of the 1 books and a maximum of n book the total number of selection is 63 then the value of n option से करते है 3 6 2 none मतलब 2N plus 1 book में आपने minimum 1 book और maximum n book select की तो total selection 63 book का हुआ तो आपको बताना n का बालू क्या होगा suppose मैं option से करूं देखे एक चीज़ समझ में आती 63 है तो n की वालू बहुत बड़ी नहीं हो सकती कि मालो n की वैलू मैं थोड़ी दे के लिए 3 लूँ तो 2 3 जा 6 प्लस 1 7 बूक वहीं तो 7 में से कितनी n की वैलू 3 ली तो हम 7 में से वन बूक ले सकते हैं 2 और maximum 3 जितना आन है अब देखो इसको सब्सक्राइब करें सेवन सेवन इंटू 6 21 7 6 5 3 2 1 35 इसको आड़ कर देजिए 63 देन इस इस दा राइट आंसर राइट इस दा राइट आंसर नेक्स कोशन देखें देखें क्या है 33 33 कोशन को समझ यह अच्छा कोशन है और मुझे लगता आपको मैं जो पड़ा एहु तोड़ा स्स confusion कर वा रहा हूं कि मैं चाहता हूं आप भी इसी स्पीट में सोचना चालू करें इसी technology के साथ करना चालू करें देखे थर्टी थी कुश्चन में बोला है आ किर्केट किलब हाज 15 मेंबर और फूम ओल्ली 5 केन बॉलर 15 मेंबर में से 5 बॉलर सें तो इप दा नेम आफ 15 मेंबर पुट इंट अ बॉक्स एंट लेविन आ ड्रॉन अट रेंडम देन पॉलिटी अप्टेनिंग 11 कंटेनिंग अट लिस्ट 3 बॉलर अट लिस्ट 3 बॉलर यानि 5C3 तो 10C8 5C4 तो 10C7 लेवन का ही सेलेक्शन हों चीए 5C5 तो 10C6 राइट नेक्स कोशन देखते हैं देखें क्या है कोशन नमबर 34 अब पर्स कंटेन 4 कॉपर कॉइन फोर कॉपर कॉइन 3 सिल्वर कॉइन एक पर्स है फर्स कंटेन 4 कॉपर कॉइन 3 सिल्वर कॉइन 2 सिल्वर कॉइन if a coin drawn at out of any purse then the priority that is the it is a copper coin पहले तो एक purse select करो तो 1 by 2 copper coin हो 4 by 7 copper coin हो 6 by 8 right next question देखते हैं देखें question number 35 क्या question बोला है 35 में देखेंगा 35 में बोला a bag a a bag a contain two white and three red balls and bag b contain four white and five red balls one ball drawn at random from a randomly chosen a bag and found to be red जब भी found word लिखा है तो क्या बोला था बेस्तिम याद रखनी है the priority that it was drawn from bag b वह बैग b से हो तो आप इसमें ऐसा सुचिए कि red ball की बात कर रहे हैं तो अगर मैं बोलता red ball आए इसकी probability बताओ तो आप बोलते 1 by 2 red आने की probability 3 by 5 1 by 2 red आने की probability 5 by 9 अब वो बैग b से हो तो बस बैग b को उपा ले ले अगर मैं बोलता वन बॉल ट्रॉन टेंडम इस फांट परिटी इस वन बोड रॉन ए टेंडम इन वैग फांट परिटी बॉल इस तो आप यह करते और फॉंट लिखा तो यह करने को यह डिनॉमिनेटर और यह नूमिनेटर आप बिलकुल इजीली बता सकते थे चलिए नेक्स कोशन देखते हैं 36 क्या कोशन न फिफ्टी टू कारण भी थ्रो परफ दाइस वाट इस देखते हैं बोड कारण आप सेम सूट और बीगेट टोटल अव शिक्स देखे कितना अच्छा कोशन है समझ नहीं ए ड्रॉ टू कारण विट प्लेसमेंट फिफ्टी टू कारण एंड बी थ्रो अप परफ दाइस बी जो है वो प्यारफ डाइस को पहले तो दोनों इंडिपेंड़निट इवेंट हैं पर दोनों का मल्टिप्ला होगा ऑगेट बोड कारण आफ सेम सूट सेम सूट मतलब माल लीजिए जिस सूट का आया है पहले तो फोर में से एक सूट निकाला और उस suit का 4 suit होते हैं उस suit का एक card निकाला अगेन उसी का एक card निकाला out of 52 C1, 52 C1 और यहां पर जब आएंगे pair of dice में यहां बोला है A gate both card of same suit and B gate total of 6 total of 6 का बाता है 5 by 36 होता आजा अब अगर आप logically देखें तो 4 into 13 into 13 upon 52 into 52 यह cancel 52 से completely यह 1 by 4 अब 1 by 4 into 5 by 36 यहांई 5 by 144 5 by 144 is a right answer समझ यह सबसे पहले एक कोई suit ले और उस suit का ही पहली बार card आए उसी suit का दुबारा है out of 52, 52 क्योंकि वितर प्रेस्मेंट है वहां पर total of आप से बोला है कितना 6, total of 6 के case में आपको बताय हुए है 1, 5, 2, 4 यहांई 5 cases बनते हैं टोटल 3, 2, 4, 1 and 5, 1 तो 5 by 36 राइट लोट करिये कोईशन चलिए नेक्स कोश्चन देखते हैं 37, 37 कोश्चन क्या समझेगा अच्छा कोश्चन है और 37 कोश्चन के बोला है the priority that a student pass in mathematics mathematics में pass हो इसकी priority is 4 by 9 and pass in physics is 2 by 5, okay assuming that passing in mathematics and physics are independent if each other what is the priority that he pass in mathematics pass in mathematics and fail in physics so 3 by 5 खत्ब राइट फिर आते है 38 नमबर के कोश्चन पे देखे 38 क्या दिया है from a pack of 52 card 2 card are drawn first begin replace before the second drawn what is the priority that first is diamond first is diamond and second is king खातम तो ये 52 पूरा गैंसल तो 1 by 52 right 39 question पे आते हैं देखी क्या है what is the priority of having a king and queen when 2 card are drawn from pack of 52 card what is the priority of having king 4 by 4 king and queen 4 c1 4 c1 out of 52 c2 right next आते हैं 40 number के questions पे the number of way in which 9 different toy can distribute among 4 children so that youngest child get 3 toy and each other get 2 toy total देखी है 9 toy और 4 बच्चे हैं 4 boy हैं the number of way in which 9 different toy can be distributed among 4 children so that youngest child 3 तब से छोटा जो इसको 3 मिल जा है तो 9 c3 बाकी सब को 2 दो मिलें तो बच्ची कितनी 6, 6 c2 4 c2 and 2 c2 all right next question नेक्स कोश्चन देखें देखें 41 क्या कोश्चन है समझेगा 41 कोश्चन में बोला है how many word how many word can be formed using all the letter of the word nation how many word can be formed using all the letter of the word nation so that all the three vowels should never come together यानि तीनों बाविल एक साथ ना है all word यूज है याद रखना all जब भी हो तो ऐसा मत कर देना जिस इसमें बाविल क्या है a i o बचा n t n तो ऐसा मत कर देना यह गलत हो जाएगा कि इनके बीच में बाविल all बोला है जब भी all बोलें तो total case minus total case factor 6 upon 2 होगा क्योंकि हैं repeat हो रहा है बाविल एक साथ आए तो कितने letter होगा है 1, 2, 3, 4 factor 4 by factor 2 और बाविल अपनी position change कर सकते into factor 3 solve कर लेजिए आपको 100% answer मिल जाएगा कोई problem ही नहीं है next question आते है देखे 42 42 question में क्या बोला है 42 question में बोला गया है P simple question है यह बात के question थोड़े simple थे 71 77 31 equal to X 77 P 31 equal to X है 77 C 31 equal to Y then which one of the following is correct याद रखेगा X हमेशा greater than Y होगा क्योंकि NPR is always greater than NCR तो कोई confusion ही नहीं है सीजा सीजा लिख देते है X greater than Y बात के जो 10 question थे वो काफी conceptual question रखे थे मैंने next question देखे 43 क्या कोशन है 43 if there are four candidates for a post of lecturer in mathematics and one is be selected by post board of five men then number of way board can be done simple question है if there are four candidates for a post of lecturer in mathematics and one is to be selected by board of five men then what is the number of way in which board can be done अब देखे कितने candidate है four four candidate है यानि अब आपके पास और क्या करना है if there are four candidates for a the post of lecturer in mathematics four post है mathematics की and one is to be selected by a vote of five men उसमें से एक उसमें से five men जो है वो बोट करते हैं how many ways तो देखे फस्ट को five men है फस्ट में को फोस्ट करने के कितने दरीके होंगे four either जैसे ये a, b, c, d तो four ways अगले के लिए भी four अगले के लिए भी four अगले के लिए four अगले के लिए four पावर five यानि one, zero, two, four ये बिल्कुल letter box और letter जैसा question है याद करियेगा क्या है if there are four candidate for a post of lecturer in mathematics four post है and one is to be selected by a board of five men five men के board से select हो रहा है तो first को board करने के four ways first men को second के लिए four third के लिए four fourth के लिए four right? note कर लिजे question yes, next question देखें, देखें, क्या next question है yes, next question देखें, कि 44 बात के questions काफी easy है आप से easily बन जाएंगे coefficient of quadratic equation a x square plus b x plus c equal to zero as chosen by tossing three fair coin where had, had means one and tell means two then the priority that roots of the equation are imaginary अब समझेगा roots of the equation are imaginary मतलब b square minus four a c less than zero अगर मैं बात करूँ real roots की तो b square minus four a c greater than or equal to zero होना चाहिए अब logic से सोचो कि b की value two हुई b की value two हुई और a और c की value a and c की value केवल one हुई तो ही एक possibility है कि ये roots real होंगे यानि four minus four otherwise बाकी cases में नहीं होंगे यानि एक tail आए और दो head आए इसके अगर हम cases समझें तो ये possibility है कि b की value क्योंकि a b c कुछ बोला नहीं है तो ऐसे तीन cases हो सकते हैं इस पर की roots real होंगे बाकी इमेजनरी यानि five by eight is a right answer total case three coin के होंगे eight उसमें एक ही case होगा जबकि ये four हो और ये बन बन हो तो उनके arrangement भी होंगे क्योंकि a b c के लिए बोला है तो इस तरह से question solve कर सकते हैं देखते हैं next using the digit 45 45 देखें क्या है using the digit 12345 any only once how many number greater than four one triple zero तो देखिए four one triple zero बोला है तो starting place पे four आएगा और number क्या क्या दिये one two three four five तो पहले place पे four or five आ सकता है two possibility बात के place पे कोई भी number आ सकता है पर using at a time one बोला तो four three two one और याद रखेगा इसमें क्योंकि zero नहीं है इसलिए इस question में कोई problem नहीं है फिर next देखते हैं देखिए 46 question 46 question में क्या बोला है समझेगा 46 question में बोला है problem in statistics to given three student a b c chances of solving independently one by two one by three one by four the priority that problem will be solved याली one minus none of them right next 47 b बिलको simple है pa union b दिया है three by four pa intersection b सब इस बात के question simple रखे थे pa बार दिया हुआ है two by three यह नि यह दिया है one by three pb पूछा है direct formula लगा के कर लेंगे next देखिए 48 48 question में क्या बोला है सुनिए जरा ध्यान से 48 question में बोला है suppose a and b are two events event b has occurred ठीक है pb less than one what is pa upon b compliment यानि pa intersection b bar upon pb bar this equal to pa minus pa intersection b upon one minus pb इसको pa into b b लेख सकते हैं काफी simple question है 49 50 भी बहुत हीजी है 49 50 में क्या बोला देखेगा 49 है two student x and y appear in examination the priority that x will qualify the examination 0.05 x के लिए बोला है y will qualify the examination 0.10 the priority that both will qualify the exam both will qualify मतलब 0.02 इसका intersection what is the priority that only one of them will qualify only one of them का formula होता है देखें actual में ऐसा बोला है x into y bar plus x bar into y इसको अगर हम देखें तो ऐसा लिखेंगे पी x into 1 minus p y plus यह मैंने बताया हूँ आपको p by into 1 minus p x राइट और जब multiply करते हैं तो ऐसा मिलेगा p x plus p y minus 2 times of p x into p y इसको हम multiply को intersection भी लिख सकते हैं तो देखें 0.05 0.10 minus 2 times of 0.02 राइट और फिफ्टीएथ कोश्यन है आप बैक कंटेंट five blacks and three white balls two ball are drawn at random one after the another without replacement what is the party that both are white both are white मतलब without replacement है तो three c1 ऐसा भी लिख सकते हो चाहो तो three c2 upon eight c2 अब देखें यह paper मैंने आपके साथ पूरा discuss किया थोड़ा question speed में बताया obviously उसका purpose था क्योंकि already foundation पढ़ाया है quick revision में probability permutation भी करवाया था और देखिए जब तक आप खुद energy के साथ नहीं करेंगे मेरा speed में करवाने का purpose यही होता है क्योंकि पूरे साल बर में हर चीज बहुत धीरे धीरे बढ़ाता हूं पर जब exam का time होता है तो speed बढ़ाना क्योंकि जिस speed से मैं करना चाहता हूं या जो मैं चाहता हूं कि आप करें उसी speed को अगर मैं follow करूंगा तो आप भी उस speed को follow करेंगे इसलिए मैं या आपको message देना चाहता हूं कि आप बार बार पुराने paper को solve करिए आपकी speed आजाएगी आप हमेशा कोशिशन करते हैं कि सर इस speed नहीं आती paper में attempt कम हो पाते हैं उसका region है कि आप papers को resolve नहीं करते हैं तो जब two, three time, four time करेंगे अपने आप speed आएगी तो यही एक purpose है पूरी कोशिश की गई है कि quick revision या इनसे आपको फायदा मिले और मिलेगा क्योंकि मैंने आपको पूरा syllabus को बहुत धीरे-धीरे cover किया है पर जब question solving की बात आती है जब paper solving की तो मैं बोलता हमेशा full energy के साथ, full speed के साथ हमेशा paper solve करना चाहिए इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखो बहुत अच्छे से paper को solve करो क्योंकि यह paper आपके पास भी two, three time solve करो फिर इसके solution देखो, फिर solve करो, फिर solution देखो, speed आजाएगी इसमें वो सब variety लगभग cover की गई जो अकसर complete exam में आती है तो अच्छे और important question थे, इसको solve करिए, thank you